मेरे पास कोल आई थी सर के डॉक्टर कोपी थोड़ा से जल्दी आओ और यहां जल साब कुछ गया है तो यहां कोट का और मेरी दिवार का एक ही कम GG है तो मैं पांच मिंट में ही चला गया जल साब की कुछ यहां जल साब की कोछ चला कार खडी थी तीन गंटे की कड़ी मशक्कत के बाद फिर मैंने दो मिस्त्री बुलाए और उन मिस्त्रीयों ने फिर गाड़ी के काफी पार्ट्स खोले काफी पार्ट्स खोलने के बाद फिर उस सांप को कबू किया खतरनाक तो सर इतना मजबूत सांप था कहीं भी अगर किसी बच्चे के टांके चिपक जाता है आथ के चिपक जाता है हमें भी नुकसान पहुंजा देता है तो पूरा दुपेरा लग गया सर इसमें और दो जजसाब के गंवेन दो मिस्त्री और एक मैं तीन गंटे की कड़ी मशक्कत के बाद इस सांप को कबू करके और सुरक्षित स्थान पर इसको छोड़ दिया गया है आप अपसे सब्सक्राइब लो जजसाब आपका सब्सक्राइब अपने इतना बड़ा सांप कहां से पगड़ा ये सीविल जज कोटी नंबर दो में जजसाब गई आथा कार में कुशिया था तो सर आपके टीम में और भी था कोई या कहले नहीं ये काम अब नहीं प्रेशान किया सर अब कितने टाइम से इस काम में इसको दस्कंदरा साल हो जाए तो सर कभी आपको क्यों इसी तरह नुक्सान भी पूचाए ना अकसर नुक्सान हो जाता है पूबड़ी बात नहीं अब जैसी ये पूड़ा इरिटेट हुआपड़ा है अगर इसको ज्यादा तंग करेंगे तो ये मारी हाथ-पाउं में कहीं भी टेंडन जो है ना मारी स्किन के अंदर फुड़ा नुमसान कर देता है अगर ये नौक्टर गोपी एक साफ खतरनाक साफ को सुरुक्षी जगह पर छोड़ते हुए और इन्होंने एक जज्ज की कोठी से पकड़ा गया है और बहुत खतरनाक साफ है ये और इसको कोठी से पकड़ कर शुरुक्षी जगह पर छोड़ते हुए और इसको सर चोड़ दें क्योंकि बड़ा गड़ड़ है अच्छा जी जड़ा देखना आप आपके सामने ही ना हाँ खतरनाक साफ है ये तो बहुत नच्दिक थले बहुत नच्दिक थाल ऑँ पर शोड़ते हो जा जीए ये तो चला गया जी है